देखो, ऐसा है, पूरे राजस्थान के कोने कोने से बेरोजगार युवा छात्र जूनियर accountant भर्ती की समस्या को लेकर यहाँ पहुँचे। जूनियर accountant भर्ती परीक्षा के इन्होंने आयोजन करवाया। उस समय इन्होंने भर्ती प्रक्रिया में क्वेश्चन जो ये डिलीट कर रहे हैं उन पे क्या इनकी पॉलिसी रहेगी। आज इनका दावा है कि हम इन पे bonus देने का कार्य कर रहे हैं। मैं इनसे पूछना चाहता हूँ कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष जी से, सचिव जी से, कि आपने पहले आपने क्यों नहीं बताया विज्ञप्ति में, आज आप इस नियम का हवाला दे रहे हो। ये सभी छात्र मांग कर रहे हैं कि जो पहले जो सिस्टम चला आ रहा था वेटेज वाला, आप उसी के आधार पर बच्चों के साथ में न्याय करिए, क्योंकि प्रक्रियाधीन भर्तियों में आप ऐसा करते हो छात्रों के साथ में कुठाराघात है और ये नियम कहीं भी छात्रों के साथ में जस्टिफाई नहीं करता है। ये तमाम युवा शक्तियाँ इसलिए पहुँची हुई है कि जो पुराना सिस्टम है उसी पे कर्मचारी चयन बोर्ड काम करे और चुनाव आयोग से परमिशन लेके इस भर्ती के रास्ते खोले, क्योंकि तमाम भर्ती परीक्षाओं के परिणाम यहाँ पेंडिंग पड़े हैं, क्योंकि अभी तक चुनाव आयोग का वहाँ से कोई रेस्पॉन्स नहीं है, कब परमिशन मिलेगी, कब परिणाम आएंगे। तो कहीं ना कहीं कर्मचारी चयन बोर्ड की तरफ से बहुत ही ढीला रवैया यहाँ पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है और इसी प्रकार से चलता रहा, छात्रों को बड़ी समस्या उठानी पड़ रही है। आगे ये छात्र यहाँ बैठे हैं, यहाँ पे अध्यक्ष जी से मुलाकात हुई नहीं है, अध्यक्ष यहाँ पे है नहीं, फोन पे बात हुई है, वो कहीं बाहर है। छात्र इंतजार कर रहे हैं कि वो मिले और उनको समझाएं कि वो कैसे कार्य कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं छात्रों के साथ में ऐसा। तो जब तक छात्रों की मुलाकात नहीं होगी, छात्र यहाँ पे बैठे धरने पे और इंतजार करते हैं कब अध्यक्ष जी आते हैं, कब उनसे मुलाकात होगी। डेलीगेशन यहाँ पे गया था और सचिव साहब से वार्ता हुई है। सचिव साहब कह रहे हैं कमेटी बना के हम तय करेंगे क्या करना है क्या नहीं करना। मैं सचिव साहब से भी कहना चाहता हूँ, आपको कमेटी अगर ये पे यहाँ पे बनानी थी तो आप पहले बता देना इस भर्ती में नियम क्या होंगे क्या नहीं होंगे, क्यों आपको जरूरत पड़ रही है कमेटी बनाने की। तो कहीं ना कहीं ये सब जो वो चीज़ें हैं, जब इनके पास जवाब नहीं है तो ये कमेटी का हवाला दे देते हैं, इन कमेटी का कोई अता पता नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि कमेटी इस पर काम करेगी, ये कोई मुद्दा ही नहीं है जो इस पर कमेटी का जो ये गठन करे। बिना कमेटी के जरूरत ही इस मुद्दे को हल किया जा सकता है। सीधी सी बात है कि जो सिस्टम पुराना चल रहा है वेटेज का, उसके आधार पर कर्मचारी चयन बोर्ड काम करे जिससे छात्रों के साथ में न्याय मिले।
की बात के विज्ञप्ति में की गई थी पहले, जो विज्ञप्ति जारी हुई थी।
उसमें ऐसी कोई बात नहीं की गई। आज तक जितने भी बोर्ड है जो एग्ज़ाम करवा रहे हैं आरपीएससी और अदर स्टेट के भी, तो उन्होंने ऐसा कोई प्रावधान नहीं होता है, सब में वेटेज का सिस्टम होता है। और अध्यक्ष साहब का 11 मार्च का एक ट्वीट आया था, उसमें किसी को रिप्लाई करके उन्होंने बोला था कि सीईटी के अंतर्गत जो भी भर्तियां प्रक्रियाधीन है उनमें नियमों में कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा, वो जैसे चल रही है वैसे चलेगी, उसमें किसी प्रकार कमेटी का कोई गठन नहीं किया जाएगा। तो ऐसा उन्होंने क्यों बोला था पहले, अरे बीच में क्यों कर रहे हैं? ये न्याय संगत तरीका नहीं है, पढ़ने वाले बच्चों को बहुत नुकसान हो रहा है। और इसके इसका ऐसा करके वो जो कमज़ोर बच्चे हैं जिनके नंबर कम आ रहे हैं उनको सिस्टम में लाना चाह रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। अगर ऐसा करेंगे वो तो हम आगे तक जाएंगे, यहाँ नहीं रुकेंगे। अगर हमने यहाँ पे 2-3 साल तैयारी की है ना इस भर्ती की, तो हम 2-3 साल तक यहाँ पे रुकने को तैयार है बोर्ड में। मैं कोर्ट से यहाँ से मैं खुद दौसा से आया हूँ, कई भाई मेरे दोस्त अजमेर के भी आए हैं, कोटा से भी आया है, एक दोस्त मेरा करौली का आया है।
कितने लोग पहुँचे आज यहाँ?
कम से कम यहाँ पे 200-300 लोग आज आए हैं यहाँ पे। और आगे टेलीग्राम ग्रुप में डाल देंगे कि आ जाओ, bonus देने का प्लान बना चुके हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे भीड़ इकट्ठी होगी और यहाँ पे अगर बैठेंगे बच्चे तो कुछ होगा।
आपका नाम कहाँ से हो?
मेरा नाम सूर्य प्रकाश सैनी, लालसोट तहसील, जिला दौसा।
किस भर्ती को लेकर आज कर्मचारी चयन बोर्ड पर?
Sir जूनियर accountant sir.
क्या कुछ इसमें मामला है, क्या कुछ इसमें?
सर इसमें आलोक राज जी की ट्वीट से हमें लगता है कि आलोक राज जी पूरा प्लान बना चुके हैं। इस भर्ती में जो डिलीट क्वेश्चन हो रहे हैं उन पर bonus देने का। जैसे क्वेश्चन 150 क्वेश्चन थे सेकंड पार्ट में, मान लो उसमें 10 क्वेश्चन डिलीट होते हैं, तो हमारा ये है कि जो चलती आ रही प्रक्रिया है कि उसके 10 क्वेश्चन जो डिलीट हुए हैं उनके मार्क्स आप बाकी बचे हुए 140 क्वेश्चनों में बांट दो, तो मतलब वेटेज बढ़ा दो आप उनका। लेकिन आलोक राज जी बोल रहे हैं कि इन 10 क्वेश्चनों का हम सीधा सीधा सूखा सूखा bonus देना चाहते हैं।
तो क्या आपका डेलीगेशन क्या था, क्या कुछ वार्तालाप हुई?
वार्तालाप ये हुई कि जो जिस भर्तियों के अंदर मिनिमम क्राइटेरिया है पासिंग मार्क्स का, वहाँ bonus देना उचित नहीं है। सेकंड, ये भर्ती, इस भर्ती का एक चरण जो सीईटी पूरा हो चुका है, आप चल रही भर्ती में नियम नहीं चेंज कर सकते, और फिर आपका उचित है क्या रहा जब आप मिनिमम पासिंग मार्क्स रखने का।
आपका नाम कहाँ से?
सर राजीव जलंधरा मेरा नाम, मैं श्री गंगानगर से हूँ, जूनियर अकाउंट की तैयारी कर रहा हूँ मैं।
कि उसमें क्या जो bonus अंक की बात की वो पहले क्या विज्ञप्ति में आया था?
नहीं सर, ऐसा कुछ ही नहीं था, उसमें वेटेज के बारे में ही था। जो आज तक जितनी भी भर्तियाँ हुई है चयन बोर्ड की, उनमें यही है कि जो क्वेश्चन डिलीट होगा उनका अंक उन क्वेश्चनों में जोड़ दिया जाएगा और सब अंक में पॉइंट कुछ बढ़ जाता है, वो अंक का वेटेज बढ़ जाता है क्वेश्चन का। परंतु अब एकदम ये चीज़ जो एग्ज़ाम का रिजल्ट अंतिम चरण में है और वहाँ पे ये चीज़ लाई जा रही है, तो हम कहीं ना कहीं धोखा महसूस कर रहा है। और दो दिन से हम मानसिक रूप से काफ़ी प्रताड़ित है student, और ये इस पर कोई सुनवाई कर नहीं रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि अध्यक्ष साहब वापस ट्वीट करके हमें या तो जानकारी दे, वो यहाँ पे नहीं है कि, और या इस प्रक्रिया को आने वाले वैकेंसी के लिए वो अप्लाई कर सकते हैं।
बात हुई थी कि बोर्ड बोर्ड अध्यक्ष
नहीं सर, वो यहाँ है ही नहीं। हाँ, डेलीगेशन गया था, उन्होंने आश्वासन दिया कि हम इसके लिए कमेटी बना रहे हैं।
आपका डेलीगेशन गया था क्या?
तो हम चाहते हैं कि सर कमेटी क्यों बना रहे हो जब इस चीज़ की मांग ही नहीं रखी गई, हमें bonus दिया जाए, कोई विद्यार्थी आया ही नहीं यहाँ, तो आप ऐसा क्यों कर रहे हो अचानक? तो वो अपनी मनमानी अगर ये कर रहे हैं तो सर ये गलत है। और ये जो रूल्स इन्होंने 40 परसेंट का बनाया है, तो ये 40 परसेंट का रूल्स काबिज रहना चाहिए। अगर आप ऐसे bonus दे दोगे तो 30 क्वेश्चन करने वाला भी अगर 10 क्वेश्चन bonus के ले जाएगा तो वैसे ही 40 पे जा रहा है, तो पढ़ने वाला student अपने को कहीं ना कहीं ठगा हुआ महसूस करेगा यहाँ पे। मेरा सर नाम विनोद तिवारी है और फागी तहसील का रहने वाला हूँ मैं, और मैं काफ़ी समय से इसकी तैयारी कर रहा था। तो अब अगर हम तैयारी करते हैं और हमारे साथ ऐसा धोखा होता है तो फिर विद्यार्थी कहाँ से तैयारी करेगा? अंतिम चरण में जब प्रोसेस वैकेंसी की चल रही है तो कहाँ तक उचित है इसको?